दो हजार चोबिस अंपी अलेक्शन के खरीब करनाटक में जेडियस वीजेपी अलाइंस के बात कुमार सौमी और देवी कोडा के इस फैसले पर तमाम मुस्लिम लीडर्स के बीच नाराज की देखी जा रही है करनाटक से सोभी मुस्लिम लीडर्स और वर्कर्स जेडियस पार्टी से दूरी अख्तियार करने का फैसला ले रहे है पूरे करनाटक में अवाम के बीच इस बात पर चर्चा चल रही है कि जेडियस मुस्लिम लीडर्स आगे क्या फैसला लेंगे हैदराबाद करनाटक के अगर हम बात करें तो यहाँ नाशिरुसिन उस्ताद की लीडर्शिप में एक बड़ा इजलास होने जा रहा है जहां तमाम हैदराबाद करनाटक के मुस्लिम लीडर्स, वर्कर्स और सपोर्टर्स एक जगा जमा होकर अहम फैसला लेंगे इस मौके पर गुलबर्गाद जेडियस लीडर अफजर मेहमूत ने प्रोग्राम की तमाम डीटेल बताते हुए तमाम सेकुलर जहन रखने वाले जेडियस लीडर्स, वर्कर्स और सपोर्टर्स को फैस्ट अक्टोबर में जमा होने की गुजारिश की है आरे हिल सिर्कल रिंग रोड गुलबर्गाद असलाम उलेकुम और रहमतुलायो बरकातो हो जैसा मैं आपके सामने 15 दिन पहले हाजिर हुआ था इस ऐलाम के साथ के कमोबेश 15 दिन के बाद हमारी एक एहमतरीन मीटिंग एक इजलास तलब किया जाएगा जिसकी खयादत ना लोगों को मिलाकर ये मीटिंग ली जाएगी लोगों को बुलाकर मीटिंग ली जाएगी मकसद ये है कि 15 दिन पहले ही हमारे सामने ये इनकिशाफ हुआ था कि जनता दल सेकुलर और बीजेपी का ऐलाइंस होने जा रहा है और बाचित चल रही है इनिशल फेजस में है अभ और उनको इस बात की नाराजगी से कोई फर्क नहीं पड़ा है कि जितने भी जनता दल सेकुलर के मुस्लिम और सेकुलर खायदीन है वो इस अलाइंस से नाखुश है हम इस तालुख से मसलसल अपने नाराजगी का इजहार करते आ रहे हैं कि ये जो अलाइंस है वो हमारे ल पारिख को यानि के इतवार के दिन एन्यम नभी साहब जो के साबिक वजीर है नासिर उसेन उस्ताद साहब अलताफ मुहित साहब और दीगर खायदीन मिलकर एक एहमतरीन मीटिंग लिए और इस मीटिंग में ये फैसला लिया गया कि पूरे करनाटक में एक कंसिंसस की जाएगी और इस मीटिंग का एक ही मकस्थ होगा कि तमाम तर लीडर्स और जन्ताद 오늘도 के वरकर्स साती और जन्ता सेक्लर के चाहने वाले जो के वाकिए सेक्लर सोच के साथ इस पार्टी के साथ जुड़े वे थे और इस ऐलायन्स नाराज है उनको बुलाकर इस मीटिंग को तलब करें और इस मीटिंग को तलब करके यह राय हमवार कर दी जाए कि एक एहम फैसले के साथ यहां से आगे का लाहे अमल बनाया जाए यही जिमन में हैदराबाद करनाटक के पूरे इलाखे के ओपर नाशर हुसेन उस्ताद साथ मुक्तलिफ लीडर्स से बात कर रहे हैं और तमामतर जो लीडर्स हैं और तमामतर वरकर्स हैं उनको मदू करके यह मीटिंग मेट्रो फंक्शन हॉल में बुलाई जा रही है और इस मीटिंग में आगे के लाहे अमल के तालुक से बात की जाएगी और तमाम तर लोगों को उनकी राय को हमवार करके आगे का लाहे अमल तै किया जाएगा मेट्रो फंक्शन हॉल में तमाम तर जनतादल सेकुलर के नाराज वरकर्स, लीडर्स और सपोर्टर्स इनकी मीटिंग तलब की जा रही है इन्शालला ये मीटिंग बाद नमाज जोहर दो बजे उसका आगाज होगा और वहीं पर लाहे अमल तै किया जाएगा और इन्शालला नासुर उस्ताद साथ एक एहंतरीन फैसले के साथ आपके सामने रूनुमा होंगे मैं आप तमाम तर जो नासुर उस्ताद साथ के चाहने वाले हैं उनके लिए काम कर चुके हैं उनकी सोच औ फिकर के साथ हमेशा डटकर खड़े रहे हैं मैं उन तमाम तर सपोर्टर से उन वर्कर से उनके बेलविशर से यह गुजारिश करता हूँ कि इस एहम तरीन इजलास में पूरे के पूरे हैजराबाद करनाटक के इलाखे से आप लोग शरीक हों और इस इजलास को जादा से जादा कामियाब करें यही मरी आपसे गुजारिश है याद रखिए यह इजलास एक तारीख को बरोज इत्वार मेट्रो फंक्शन होल में मुनखित किया जा रहा है इंशालला बाद नमाज जोहर दो बजे इस इजलास का इनेखाद होगा बहुत बहुत शुक्रिया असलाम उलेकुम